जब मेग छाते हैं तो क्या होता है? अंधकार छा जाता है मेग गरशते हैं, बिजलिया कड़कती हैं, बर्शा होती हैं सभी पशू अपने आश्रे स्थल पर जाकर छिप जाते हैं मनुष्य अपने घरों की ओर दोड़ते हैं और सभी पक्षी अपने घोशलों में जाकर छिप जाते हैं परन्तु एक जीव है, जो गरशते मेगों को, कड़कती बिजलियों को, भारी वर्शा को भी हरा देता है वो जीव है बास, चुकि वो समस्या की जड़ों से उपर उड़ता है वो गरशते मेगों से, कड़कती बिजलियों से, भारी वर्शा से, इन सब से उपर यही अंतर है हारने वालों में और जीतने वालों में ये युद्ध हार और जीत का नहीं, समस्या और सोच का है यदि आप अपनी सोच को छोटी रखेंगे, तो समस्या बड़ी हो जाएगी और यदि आप अपनी सोच को बड़ी रखेंगे, तो समस्या छोटी हो जाएगी वो कृष्न, वो कृष्न तो मेरा रूप रखकर सबको, सबको भ्रामित करता रहता है बहरूपिया महत्र है वो तो उस उस कृष्ण का तो इस संद्राश में अब एक और शब्वासुदेव के विरुख मत कहना अन्यदा अन्यदा क्या अंगराज है मार डालोगे मुझे मार डालोगे डूर्योधन ! तनिक देखो देखो तुम्हारी सेना का ये भीर कहीं वास्तविक्ता में उस चलीए का घुप्चर तो नहीं है चलीया और पहरूपिय तो तुम हो कहों classify को में तुम्हारी वास्तविक्ता मेरे समख जा गई है तुम मेरी चिन्ता कर भी छोड़ो केवल अपती चिन्ता करो तुम केवल एक बड़बोले ढूंगी हो जो वासुदेव होने का सुहंग रचा कर बैठे हो मौन रहो दुस्ताहदेव मौन तेरा इतना दुस्ताहद कि तो मुझे बॉंद्र का तुम वासुदेव को धोंगी कहता है मूरक देव, चांथ हो जाओ मेत्र, चांथ हो जाओ अब बॉंद्रक, कांड का ये ताजपरे नहीं था मेरा यही ताजपरे था ये धोंगी है यादि तुम वासुदेव हो तो मुझे निशास्त्र कार के तिखाओ मे तुमे चुनोती देता हूँ पंद्रक वासुदेव को चुनोती एसे खड़े खड़े देख क्या रहा है तुमूरक हाँ मेरे साथ युद्ध कर मेरे हाथों मरेगा कुझे मुझ मिलेगा जिस प्रकार आज मैं तेरा अंत करने वाला हूँ उसी प्रकार मैं उस कृष्ण का भी अंत करूँगा उस न छोड़ का जो रास लीला के नाम पर स्त्रियों को भ्रमित करता है जो बाल क्रिडा के नाम पर स्त्रियों के वस्तर चुराता है जो स्वेंवर से स्त्रियों का हरन करता है उसक्रिष्न का पक्ष ले रहा है तू, उसको उसके लिए तू मुझे युद्ध कर रहा है उसक्रिष्न का भी मैं बद करूँगा, पहले तेरा, उसके बाद उसका अब तुम्हें सीमा पार करती है नहीं मेत्र नहीं मेत्र आज इस पॉंदर का अंतिम दिवास है आज तू बton है में? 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 बेड़ दिस अंडन क्दूरों कि ऑम छो सिय बन्यों के जितने हैं अपैस कर दिर ऌुरो तरुटनुक दुआ हमें विरी कर दो दो जाओाईãy हमें विरी कर दो जुआjas कर दोд भचे कर दोड़गई जुआ कर दोड़ग sorry आढाएर अाएर आढाएर अाएर अाइर पुल इंख्डोर न्हाँरा नॉचार अाऊर कि और समय किते खॉब हॉब आपस बॉब है और अजग वाद ब्हुप कर दो कि अज़ जिला फ्रव कि अज़ फब झार्व कर दो आंग झार्व झार्व यह प्रक्रव व्ार्व अगला प्रहार तुम्हारे सीने को चीड़ देगा पॉन्दरक शमा मंगो अब बोलो क्या कह रहे थे तुम कौन हो तुम मैं ही हूँ वास्तविक वासुदेव पॉन्दरक वासुदेव मैं ही हूँ पाखंडेव नहीं गर्ड मित्र नहीं नहीं मित्र रुक जाओ अंगराज रुक वासुदेव वासुदेव आगया आगया तू छलिए आगया अन्तता वो दिन आगया क्रिश्न जिसकी वर्षों से मुझे प्रतीक्षा थी यदि अन्त से पूर मनुष्य को उसकी भूल कभान हो जाए तो अच्छा ही होता है अब तो तुम्हें विश्वास हो गया होगा कि वास्तविक वासुदेव कौन है मैं मैं ही हूँ वास्तविक वासुदेव पॉंद्रक वासुदेव इसलिए जिसका अधिकार आरंग से केवल मेरा है मुझे मेरा सिदर्शिन चक्र देदो कृष्न देने ही तो आया हूँ तुम् जावनी मैं तुम्हें बहुत अफसर दे चुका हूँ पॉंड्रक तुम्हारे पाप का घड़ा भरता जा रहा है पॉंड्रक अब मेरा स्वांग रशना बंद करो चुपकर छलिया कृष्न तू ढूंग तू छलिया मुझे बताएगा कि अब मुझे क्या करना चाहिए और क क्या नहीं जो तुझे देव मानते हैं ना वो सब प्रिष्टी हीन है और बुद्धी हीन भी परंतु मैं नहीं हूँ अपने सहियोगियों को धैर की महीमा समझाओ दुरियोधन युद्ध प्रारंब होने में अभी समय शेश है और समय से पूर्व युद्ध को अमंत्रन देना सर्वनाश को अमंत्रत करने के समान होता है दुरियोधन युकि इस समय मैं अस्त्रना उठाने के लिए बंधित नहीं हूँ मनश्य को खाई में गिराने के लिए उसका केवल एक बग प्रयाप्त होता है पॉर्ण रख अभी अभी मैंने करन को रोक कर तुम्हें मृत्यू के मुख में जाने से रुका है कदाचे तुम्हारा अगला पग तुम्हारा अंत ना रोक पाए पॉंट रख पंद करिये भाशन चलिये चलिये पाखंडी आज मैं तेरा अंत कर कही रहूंगा क्रिष्ट एरे रखो वित्र कुद मुझे भी आ रहा है आम नकवद को जित्त के लिए बचा के रखो तेक कहा वासुदेव युद्ध होगा परन्तू उचित समय पर और उचित स्थान पर उस महायुद्ध के प्रथम देवस पर मैं आपको तरा वश्य दूँगा तुम चोटिलो हो मित्र आओ तुम्हे तुम्हे तुम्हारे शेवरे पर छोड़ दूँ आओ वित्रकाण तुमसे अस्तेना पुरपे भेट होगी आशाय तब तक तुम अपने इस घ्रम से निकल जाओगे और तब तुम समझेओगे कि मेरा चुनाओ पुचित्था आशाय तो मुझे थी मित्र कि तुम अपने भ्रम से निकल कर वास्तविक शक्ति को पहचानों के हैं तुम कोई लाब नहीं जोहानी तुमने स्वयम को और हम सब को पहुचानी थी वो तुम पहुचा चुके हो जलो पोड़ियो आज़ो मैं अपना सुदर्शन चक्र तुझ से लेकर रहूंगा जिस पर आरंब से केवल मेरा अधिकार था है और लाएगा हलो स्वारती हलो स्वारती हलो हलो करनी बात वासुते आग क्या थे इतनी भी क्या शीख्रता मित्र सार्थी रह चुका हूं तुम्हारा आज भी अपने रथी का मन पढ़ सकता है ये नटवर समझता कि तुम व्यथित क्या अपने मन की बात अपने सार्थी से नहीं कहोगे तुम अपने रथी का मन आप पढ़ सकते है ना तो पढ़ लीजे इसलिए कहता हूं मित्र जो दुरियोधन ना पहचान सका वो आप जानते हैं और उसे मैं भी देख सकता हूं जिस शन उसने आपको अत्याक कर सेना को चुना उसी शन उसने वेजे श्री थाल में सजाकर बांड़ों को भेट कर दी तुम्हें ऐसा क्यों लगता है मैंत्र नारायनी सेना दुरियोधन के अधीन होने से उसकी शक्ती में व्रध्धी अवश्य हुई तुम्हें नहीं लगता कि अरजुन ने भूल की क्या मिला उसे निहत्थे कृष्ण को चुनने से जिसके हाथ के संकेट से श्रिष्टी बनती है और बिगड़ती है वो कैसे निहत्था हो सकता है वासुदे परन्तु सत्य ये भी है में कि मेरे युद्ध में उपस्तित रहने पर भी मैं युद्ध नहीं करूँ तो फिर मुझसे किसी को क्या हाने और क्या लाग सबसे बड़ा अस्त्रू तो आप चला चुके हैं सुआयम को दुर्योधन के विवपक्ष में रखकर आप ही कहते हैं न कि निन्ने ना लेना भी कभी कभी सबसे महत्वपून निन्ने होता है कि हम पक्ष ना चुनकर भी कभी कभी पक्ष बात कर जाते हैं भले ही संसार ना देख पा है परन्तु मैं जानता हूँ कि आपने पक्ष लिया है वासुदेव नहीं मित्रू मैं किसी का पक्ष नहीं नेता हूँ ना किसी को चुनता हूँ लोग मुझे चुनते हैं या छोडते हैं मानता हूँ कि आपने किसी को नहीं चुने परन्तु आपने दुर्योधन को बात देह किया कि वो आपको ना चुने आपने ऐसी परिस्तितियां उत्पन की कि वो ही आपको चुने जिसे आप चुनना चाहते हैं क्या ये एक प्रकार का बक्षपात नहीं बासुदे तुम्हारे यही प्रविर्ती मुझे भाती है मित्र और तुम्हें सबसे भिन्न बनाते हैं तुम बुद्धिमान और स्पष्टवादी भी इसा होकर भी क्या लाब वासुदे जब मैं आपका साथ ना पास सका कितने वर्ष हो गए हमारी भेट को जब से हम मिले हैं हमारे पक्ष सदा भिन्न थे परांतु हमारी सोच एक थी भासुदे फिर आपने ऐसा क्यों किया मैंने ऐसा क्या किया मित्र आप सब जानते हैं फिर भी यह प्रश्न कर रहे हैं अब तो मान जाईए कि आप पक्षपाती हैं कैसा पक्षपात अंगराज विराट नगर में मैंने कौरवो और पांडवो को समान अफसर दिया कि द्वारका आकर मुझसे पहले जो समर्थन की मांग करेगा मैं उसी का समर्थन करूँ विराट नगर में जब आपने वचन दिया वहां सब उपस्तित थे परन्तु द्वारका में जो खटित हुआ वो केवल दुर्योधन और अर्जुन ही जानते हैं दुर्योधन को केवल आपने फ्रम दिया और शक्ती दिया अर्जुन को झाल झाल झाल